हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? बढ़िया, मस्त रहिए और एंटरटेनमेंट का मज़ा लेते रहिए। ज़िंदगी में जब कोई शो आपके दिल को भा जाए तो आप उसमें हर किरदार को बहुत प्यार देते हैं। ऐसे में मैं उसी शो की बात करने वाली हूँ, gum hai kissi kay piyar mein, जो कि लगातार नंबर टू की पोजीशन पे बना रहता है बीआरसी trp में। ऐसे में आप इसमें सेकंड पीढ़ी देख रहे हैं और उन्हें बहुत ज़्यादा प्यार दे रहे हैं। ऐसे में आपने फर्स्ट पीढ़ी को भी बहुत प्यार दिया और सेकंड पीढ़ी को भी बहुत प्यार दे रहे हैं। उनके चाहने वाले घर घर में हैं और ना चाहने वाले ट्विटर पे हैं। ऐसे में जो है gum hai kissi kay pyaar की पूरी स्टोरी बदल डाली। भाई आईपीएल आने से ही सब कुछ हो रहा है। चलिए हम तो आईपीएल का शुक्रिया अदा करते हैं कि आईपीएल की वजह से कम से कम शो की trp पे असर तो नज़र आ रहा है। उसी के बीच में जो है आपके gum hai kissi kay pyaar के स्टोरी जो है बिल्कुल जो है ट्रायंगल लव पर आकर खड़ी होएगी। भाई अभी तक सावी को प्यार नहीं था तो सावी को प्यार हो गया है आपके प्यारे ईशान से। अब ईशान कब समझेगा कि मुझे सावी से प्यार है, उससे पहले कहीं रीवा के अंदर फिर से प्यार की आत्मा ना जाग जाए। भाई आत्मा अगर जाग गई तो भैया वो आत्मा बहुत सताएगी। आपको पता ही है पत्रलेखा की आत्मा कैसे जो है विराट और साई को मिलने नहीं दिया था इसी शो के फर्स्ट पीढ़ी में। अब जो है भाई ट्रायंगल लव का फिर से क्रेज आने वाला है। जहां ट्रायंगल लव अब बंद हो गए थे टीवी शो में, अब फिर से आपको ट्रायंगल लव देखने को मिलने वाले हैं। आप किसी भी शो में देख लो, मेरा बालम थानेदार, gum hai kissi kay piyar mein, ये रिश्ता क्या कहलाता है, या teri meri dooriyaa, या फिर आपका कुमकुम भाग्य। अब इन्हें पता चल गया हमने ट्रायंगल लव को थोड़ा शांत कर दिया था तो trp गिर गई। अब फिर से ट्रायंगल लव पे फोकस करो, फिर से trp ऊपर लेके चले जाओ। तो चलिए भाई, रीवा भी अभी पॉजिटिव है, सावी भी पॉजिटिव है, ईशान भी पॉजिटिव है। अब पति पत्नी साथ में प्यार करेंगे तो वो जो घर में रहेगी वो तो फिर सौतन ही बनेगी। तो ऐसे में ये तो थी आपके शो की कहानी जो आगे देखने को मिल जाएगी। लेकिन बात आती है कि उसी के बीच में एक न्यू एंट्री होने वाली है, वो कोई और नहीं है, वो आयुष आनंद है। इससे पहले भी स्टार प्लस के रश्मि मैम के शो में कई में ये काम कर चुके हैं। इस बेस्ट एक्टर जितने भी शो में आए हैं मोस्टली निगेटिव रोल ही ज़्यादा इन्होंने किया है। अब देखते हैं gum hai kissi kay pyaar mein ये निगेटिव रोल करते हैं। खबरों की माने तो अक्का साहिब के बेटे का रोल चिन्ह में है कोई, उनकी एंट्री के रोल में आने वाले हैं खबरों की माने तो। अगर जो है ये उनके रोल में आ रहे हैं तो भैया निगेटिव ही होंगे, जो अपनी पत्नी से मिलने नहीं आता, अपनी पत्नी से प्यार नहीं करता, कॉल तक नहीं करता। भैया आखिर आप, मुझे लगता है अक्का साहिब ने ज़बरदस्ती शादी करा दी होगी। अब सावी होगी इसकी, या तो बुद्धि सुधारेगी या ये अक्का साहिब की बुद्धि सही करेगा, पता नहीं। फिलहाल तो जो है इनकी एंट्री हो रही है। अब देखना है कि इसके आने से कहानी कितनी इंटरेस्टिंग बनती है, क्योंकि मामा कांड तो ख़त्म हो गया, तो मामा का तो कांड ख़त्म हो गया, सावी की लव स्टोरी शुरू हो गई, उसी के बीच में ये एंट्री हो गई। तो ऐसे में आप gum hai kissi kay pyaar के स्टोरी को कितना प्यार देते हैं, कमेंट करके ज़रूर बताइए। बाकी जानकारी के लिए डियर लाइक सब्सक्राइब दोनों बनता है।